दोस्तों, यदि आप भी परेशान हैं अपने मोबाइल के इंटरनेट डेटा को लेकर, यदि आप अपने मोबाइल के इंटरनेट डेटा को यूज करते हैं तो आपका इंटरनेट डेटा बहुत ही ज़्यादा जल्दी खत्म हो जाता है। लेकिन दोस्तों, यदि आप आज इस वीडियो को पूरा देखकर केवल और केवल अपने मोबाइल के अंदर चार सेटिंग कर लेते हो तो दोस्तों मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आपका इंटरनेट डेटा पूरे दिन भी खत्म नहीं होगा। यदि आपका 1GB data वाला प्लान भी है तब भी आपका डेटा पूरे दिन खत्म नहीं होगा। बस शर्त है दोस्तों, इस पूरी वीडियो को ध्यान से देखना। जो मैं आपको एक एक सेटिंग बताने वाला हूं उन settings को अपने मोबाइल में ध्यानपूर्वक करना। आपके पास कोई भी मोबाइल हो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। सभी मोबाइल कंपनी आपके मोबाइल में ये सेटिंग को जो है प्रोवाइड कराती है, तो इसलिए वीडियो को पूरा ध्यान से देखना, ध्यान से समझना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। अब दोस्तों, यदि आप चाहते हो कि आपके मोबाइल का इंटरनेट डेटा पूरा दिन चले आपके मोबाइल के अंदर, तो आपको क्या करना होगा दोस्तों, केवल और केवल आपको अपने मोबाइल के अंदर चार settings करनी होगी। जी हाँ दोस्तों, केवल यदि चार settings कर लेते हो आप तो आपका मोबाइल का डेटा पूरे दिन भी खत्म नहीं होगा, भले ही आपका 1GB Per Day वाला प्लान ही क्यों ना हो। ओके, कभी कभी दोस्तों क्या होता है कि आप लोग ज्यादा यूट्यूब भी नहीं चलाते हो, ज्यादा फेसबुक भी नहीं चलाते हो, कोई गेम भी नहीं खेलते हो, फिर भी आपका डेटा जो है जल्दी खत्म हो जाता है। या फिर दोस्तों आप बहुत ही कम टाइम जो है कुछ भी देखते हो अपने मोबाइल के अंदर, लेकिन आपको लगता है कि आपका data jaldi khatam ho gaya है, तो वो आज के बाद नहीं होगा। आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा लास्ट नंबर की, चार नंबर की, यदि आप उसको कर लेते हैं तो फिर तो दोस्तों गजब ही हो जाएगा, आपका 1GB data भी पूरा दिन जो है चल जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि आपको कौन कौन सी सेटिंग करनी है अपने मोबाइल के अंदर और कैसे कैसे जो है करनी है। अब पहले सेटिंग की ओर बढ़ते हैं। चार सेटिंग करनी है, चार नंबर की आपको जरूर देखनी है, अदरवाइज आप अपने डेटा को पूरे दिन यूज नहीं कर पाएंगे। ओके, अब पहले सेटिंग क्या करनी है दोस्तों, थोड़ा ध्यान से देखना। दोस्तों आप सभी लोगों के मोबाइल में एक एप्लीकेशन रहती है जिसका नाम रहता है प्ले स्टोर। जैसे इस मोबाइल में भी है, इस मोबाइल में भी है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जो है चले जाना है। जैसे कि मैं यहां पर दोस्तों चला जाता हूं। ओके, प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहां पर आपको ऊपर की साइड प्रोफाइल पर क्लिक करना है। अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद यहां पर जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलता है नेटवर्क प्रीफरेंस, इस वाले सेटिंग में जाना है। अब यहां पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम होगा ऑटो अपडेट app, इस पर क्लिक करना है और इसको सबसे नीचे वाले पर क्लिक कर देना है। जैसे कि दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो, यहां पर है do not auto update, तो do not auto update आपको रखना है। ओके, जैसे आप इसको डन कर देते हो, इससे क्या होगा दोस्तों, आपके मोबाइल में जितनी भी एप्लीकेशन है उनको कंपनी क्या करती है, एप्लीकेशन की कंपनी उनको ऑटोमेटिक डाउनलोड करवाती रहती है, जिससे कि आपका बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा डेटा लग जाता है। मान लीजिए आपने कोई ऐसी एप्लीकेशन डाउनलोड की गई है जो कि 500 एमबी की तो खुद ही है, उसमें कोई नया अपडेट आया वो 400 एमबी का था और वो जो है ऑटोमेटिक अपडेट हो गई बैकग्राउंड में, तो वहां पर तो दोस्तों आपका 400 एमबी तो ऐसे ही खर्च हो गया पर डे का, है ना, तो वो बच जाएगा आपको। ये सेटिंग जो है आप अपने मोबाइल में पहले नंबर पर जरूर से कर लेंगे। और दोस्तों आपको क्या करना है, दूसरे नंबर की एक और सेटिंग करनी है। दूसरे नंबर की सेटिंग को करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, जैसे आपके पास कोई भी मोबाइल हो, जैसे यहाँ पर मेरे पास दो मोबाइल है, आपको जाना है सेटिंग में। जैसे मैं इस वाले मोबाइल भी सेटिंग में चले जाता हूँ, इस वाले मोबाइल के भी सेटिंग में चले जाता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम होगा कनेक्शन। कनेक्शन वाले सेटिंग में जाना है। तो दोस्तों इस वाले मोबाइल में तो कनेक्शन सेटिंग के नाम से है, इस वाले मोबाइल में है SIM card and mobile data के नाम से। तो दोस्तों मैं इसमें चले जाता हूँ। कुल मिलाकर दोस्तों आपको जाना है, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डेटा यूसेज। जैसे कि आप देख सकते हो ये रहा डेटा यूसेज। ओके, तो डेटा यूसेज वाले सेटिंग में आपको जाना है, तो मैं यहाँ पर चले जाता हूँ। इसके जाने के बाद दोस्तों दोनों मोबाइल में सेम तरह की सेटिंग जो है ओपन हो जाती है। ओके दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है जिसका नाम रहता है दोस्तों यहाँ पर मोबाइल डेटा यूसेज। ओके, तो यहाँ पर जाएंगे। यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों ये कुछ लोडिंग लेगा, तो यहाँ पर आप वेट करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको चेक करना है कि सबसे ज़्यादा डेटा आपका कहाँ पर कंज्यूम हो रहा है आपके मोबाइल के अंदर। तो मेरे केस में आप देख सकते हो ड्यूल मैसेंजर और यहाँ पर व्हाट्सएप बिजनेस, इन दोनों में सबसे ज़्यादा जो है डेटा मेरा यूज हो रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली सिंपली यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है अलाउ बैकग्राउंड डेटा यूसेज। तो आपको अलाउ बैकग्राउंड डेटा यूसेज को बंद कर देना है। तो इससे क्या होगा दोस्तों, ये जो एप्लीकेशन होगी जो कि आपका बहुत ज़्यादा डेटा खा रहे थे बैकग्राउंड में, ये बंद हो जाएगा और आपके मोबाइल में जो है इंटरनेट डेटा बहुत ज़्यादा सेव रहेगा। ओके, यानी कि ज़्यादा खर्च नहीं होगा, जिससे कि दोस्तों आपका जो डेटा होगा वो बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक चलेगा, वहीं पर यूज होगा जो कि आप जो है अपने मोबाइल में यूज कर रहे हैं। ओके, तो दोस्तों ये पहले किसी और तरीके से सेटिंग थी, मैंने आपको पहले ही बताया होगा, लेकिन अब ये न्यू तरीके से आई है मोबाइल के अंदर अपडेट होने के बाद, तो अब आपको ये सेटिंग ऐसे करनी होगी, इसलिए मैंने इस वीडियो को बनाया दोबारा से। ओके, अब दोस्तों ये दो सेटिंग तो आपको अपने मोबाइल में करनी है। ओके, अब दोस्तों बात करते हैं कि आप लोग सबसे ज़्यादा जो है अपने मोबाइल के अंदर वीडियो ही देखते होंगे ना, वीडियो के अलावा और तो कुछ नहीं देखते। ओके, तो आपको करना क्या है दोस्तों, यदि आप यूट्यूब पर वीडियो देखते हैं, यूट्यूब का आपका डेटा बहुत ज़्यादा जल्दी खत्म हो जाता है। ओके, तो उसके लिए आपको एक सेटिंग करनी होगी। यूट्यूब तो आप सभी लोगों के मोबाइल में देखने को मिलेगी। ओके, तो यूट्यूब के अंदर आपको एक सेटिंग करनी है। आपको करना क्या है, यूट्यूब को ओपन करना है इस तरीके से। ओके, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर यूट्यूब ओपन हो चुकी है। अब दोस्तों यूट्यूब ओपन करने के बाद आपको जाना है ऊपर यहाँ पर प्रोफाइल में। प्रोफाइल में जाने के बाद दोस्तों आपको जाना है यहाँ पर सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है जिसका नाम दोस्तों रहता है वीडियो क्वालिटी प्रेफरेंस। ओके, तो आप वीडियो क्वालिटी प्रेफरेंस वाले ऑप्शन में जाएंगे। अब दोस्तों यहां पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डेटा सेवर, ये वाले सेटिंग को ऑन करना है। इसके बाद यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा video quality on mobile network, यहां पर आपको करना है डेटा सेवर। ओके, दोनों में आपको डेटा सेवर जो है कर देना है। ओके, तो जैसे ही आप ये सेटिंग दोस्तों कर लेते हो डेटा सेवर वाली, उसके बाद आप यूट्यूब पर कितनी भी वीडियो देखना, जो आपका इंटरनेट डेटा होगा उसको यूट्यूब बहुत ही ज़्यादा कम कंज्यूम करेगी और जो है आपको अच्छे से अच्छे क्वालिटी में वीडियो दिखाएगी जो कि आपके मोबाइल को रिकमेंडेड करेगी सेटिंग। ओके, तो इस सेटिंग को जरूर से कर लेना अपने मोबाइल के अंदर, बहुत ज़्यादा डेटा आपका बच जाएगा दोस्तों।
अब दोस्तों बात करेंगे चार नंबर की सेटिंग की, जिसका कि आप सभी लोग वेट कर रहे थे कि चार नंबर की सेटिंग यदि आप नहीं करते हैं तो दोस्तों कोई फायदा नहीं होगा, आप कुछ भी कर लेना, आपका डेटा बहुत ज़्यादा जल्दी खत्म होता चला जाएगा। ओके, दरअसल दोस्तों क्या होता है, आपके व्हाट्सएप पर या फिर फेसबुक पर या फिर को-, कोई भी आज एप्लीकेशन यूज करते हैं, instagram या फिर कुछ भी, ओके, वहां पर बहुत सारी वीडियो आपको देखने को मिलती है, आप उनको डाउनलोड करते हो, या आप कहीं घूमने के लिए जा रहे हो तो आप अपने मोबाइल से पर्सनली वीडियो बनाते हो कैमरे को खोलकर। ओके, तो वो वीडियो भी दोस्तों आपकी गैलरी में ही जाती है और जो आप डाउनलोड करते हैं कुछ भी वो भी आपकी गैलरी में ही जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, आप लोगों को पता होगा, आप सभी लोगों के मोबाइल में एक एप्लीकेशन रहती है जो कि गूगल फोल्डर में मिलेगी, जिसका नाम होगा गूगल फोटोज। ओके, तो वो जितना भी आपका वीडियो और फोटो है वो यहाँ पर दोस्तों इस एप्लीकेशन में आता चला जा-, जाता है। ओके, तो जैसे ही वो इस एप्लीकेशन में आएगा, यदि आपका बैकअप ऑन है तो जितने एमबी की वो आपने वीडियो शूट करी या फिर डाउनलोड करी, उतने एमबी आपका डेटा खर्च करके वो वीडियो यहाँ पर जो है बैकअप बनाएगी। तो जिससे क्या होगा, यदि आपके आज व्हाट्सएप ग्रुप में कोई लंबी सी वीडियो आ गई 400-800 एमबी की, ओके, तो वहां से तो केवल वो ऑटोमेटिक आपका डेटा खत्म हो जाएगा, तो आपने कुछ देखा भी नहीं और आपका डेटा खत्म हो गया, क्योंकि वो एप्लीकेशन आपकी जो ये एप्लीकेशन है गूगल फोटो, जिसने बैकअप बना लिया है अपने अंदर उस वीडियो का। तो ये आपको हटाना है यदि आप चाहते हो कि आपका 1GB data पूरा दिन चले। ये कैसे हटेगा दोस्तों, आपको जाना है अपने प्रोफाइल पर। प्रोफाइल पर जाने के बाद यहाँ पर आपको जाना है दोस्तों फोटो सेटिंग में। फोटो सेटिंग में यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप एंड सिंक, इस पर क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पर जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा देखने को जिसका नाम रहेगा मोबाइल डेटा यूसेज। तो मोबाइल डेटा यूसेज पर क्लिक करना है और यहाँ पर, यहाँ पर आपका अनलिमिटेड होगा, यहाँ पर आपको 30 एमबी करना है, केवल 30 एमबी तक का ही जो है पर डे जो है बैकअप बने, जिससे कि आपका बैकअप भी नहीं रुकेगा और जो है आपका डेटा भी खत्म नहीं होगा। यदि आप अनलिमिटेड रखेंगे तो दोस्तों उसका कोई फायदा नहीं मिलेगा आपको, data jaldi khatam ho jayega और बैकअप तो दोस्तों आलतू फालतू वीडियो का ऑटोमेटिक जो है एप्लीकेशन बनाती रहेगी। या फिर आप 30 एमबी रखेंगे यहाँ पर, और यदि आपको कोई मैनुअली अपडेट, अ, जो है यहाँ पर बैकअप करना है तो मैनुअली वीडियो पर क्लिक करके उसका बैकअप आप बना सकते हो। ओके, तो ये नंबर थी 4 नंबर की सेटिंग, आपको लिए बहुत ज़्यादा वीआईपी जो है हो जाती है। तो यदि आप इन settings को कर लेते हो दोस्तों, उसके बाद आप देखना आपका 1GB data जो है खत्म भी नहीं होगा। तो दोस्तों ये था इस वीडियो में। सो I hope ये वीडियो आपको चलो कुछ सीखने को लगा तो वीडियो पर ऐसा लाइक करना। तो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।